दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का investing with Maurya ji channel के एक नई वीडियो में स्वागत करता हूं। मैं हूं आपका दोस्त Rinku Maurya. Mutual fund start करते समय आपके माइंड में कुछ क्वेश्चंस आते हैं। जैसे सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि यार हमें SIP कब तक करनी चाहिए। दूसरा ये है कि यदि मैं SIP कर दूं और मुझे किसी महीने में फाइनेंशियल डिफ़िकल्टी आ जाए, मेरी सैलरी ना आए या कुछ और मुझे फाइनेंशियल दिक्कत हो जाए, तो उस टाइम मुझे अपनी SIP के साथ क्या करना चाहिए। तीसरा क्वेश्चन ये आता है कि पिछले काफ़ी सालों से मेरी SIP चल रही है, लेकिन मेरी SIP में ना कुछ ग्रोथ देखने को नहीं मिल रहा है, मेरा SIP अंडर परफॉर्म कर रहा है, तो ऐसे केस में मुझे अपने SIP के साथ क्या करना चाहिए। दोस्तों ये तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हर एक इन्वेस्टर्स के माइंड में आते हैं, जिसका कि आंसर आज के इस वीडियो में आप सभी को मिलने वाला है। सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि हमें कब तक SIP करनी चाहिए, हमारा ड्यूरेशन क्या होना चाहिए SIP का। दोस्तों जब भी आप SIP स्टार्ट करते हैं, मैं हमेशा यही कहता हूं कि आपका एक गोल का सेट होना चाहिए। अब टारगेट और गोल्स क्या होते हैं दोस्तों, जैसे मान लीजिए कि आपकी बिटिया रानी है, उसकी एज दो से तीन साल है और आप आने वाले सत्रह से अठारह साल के लिए अभी से सोच रहे हैं कि यार मुझे अपनी बिटिया रानी को डॉक्टर बनाना है, इंजीनियर बनाना है, सीए बनाना है, इसलिए इसको एक अच्छे फंड की ज़रूरत उस टाइम पर पड़ेगी। तो आपको उतने टाइम के लिए ना अपना एक गोल सेट कर देना है, उतने समय के लिए प्लानिंग करके आपको investment अपनी स्टार्ट करनी है। बिटिया रानी यदि 25 से 26 साल की जब हो जाएंगी तो उसकी एक अच्छे जगह पे शादी करनी, जिसके लिए मुझे पैसे इकट्ठे करने हैं। मेरी एज जो है 25 से 26 साल है, मैं अभी से ही प्लानिंग कर रहा हूं अपने बुढ़ापे के लिए, रिटायरमेंट के लिए प्लानिंग कर रहा हूं कि जब मैं बुढ़ापा मेरी आ जाए, रिटायरमेंट हो जाऊं, तो उस टाइम मुझे किसी के ऊपर डिपेंड ना होना पड़े, मेरा ये जो पैसा है मेरे काम आए। तो आप अभी से उसकी प्लानिंग करते हो। मैं आपको ये बोलता हूँ कि आप अपनी SIP छोटे अमाउंट से स्टार्ट करो ना। आप जो है दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार की SIP आपको स्टार्ट नहीं करनी है। अब यहाँ पे SIP मान लीजिए कि आप एक हज़ार रुपये की SIP हर महीने आप करते हो, ठीक है दोस्तों, तो उसका आपके रिटर्न पे क्या इफेक्ट पड़ता है वो हम देखेंगे, क्योंकि आपको आपके सामने जब तक ये चीज़ें नहीं दिखाई जाएंगी तब तक आप कैसे समझेंगे कि हमारी जो investment है वो हमें कितने साल तक करनी चाहिए। Mutual Fund में SIP करने के लिए आपको एक अच्छे फंड की भी ज़रूरत है। तो यदि आप यंग एज में हैं दोस्तों, तो आपको मिड कैप स्मॉल कैप को चूज़ ज़रूर करना चाहिए। अपनी investment की जर्नी को ऐसे ही फंड से स्टार्ट करनी चाहिए। तो यहाँ पे S B I small cap fund को हम यहाँ पे ओपन किए हुए हैं। इस फंड को आप देख सकते हैं कि पिछले तीन सालों की यदि बात की जाए तो छब्बीस परसेंट का रिटर्न है, लेकिन ऑल टाइम की यदि बात की जाए तो इस फंड ने 25.98% का रिटर्न दिया है। अब दोस्तों ये लोग कहते हैं कि यार इतना ज़्यादा रिटर्न तो हम फ्यूचर में एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, ठीक है लोग, क्योंकि लोग ऐसा कहते हैं कि जो पास्ट में रिटर्न Mutual Fund ने बना के दे दिया है उसकी क्या गारंटी है कि वो फ्यूचर में भी इतना ही रिटर्न देगा। चलो भाई ठीक है, आपकी बात मैं मान लेता हूँ। मैं यहाँ पे 26% का रिटर्न बिल्कुल भी नहीं लेने वाला हूँ, मैं यहाँ पे 13% का रिटर्न लूँगा तो थर्टीन परसेंट का भी रिटर्न यदि आप ले करके चलो तो एक हज़ार रुपये मंथ पर मंथ की SIP से आपने कितना investment किया। सबसे इंपॉर्टेंट है आपने साठ हज़ार रुपये की यहाँ पे investment करी और यहाँ पे आपको जो फाइनल वैल्यू पाँच साल में देखने को मिलेंगे वो मिलेंगे eighty four thousand eight hundred three rupees. पाँच साल का नज़रिया हो तभी Mutual Fund में इक्विटी मार्केट में इंटर करना मेरे दोस्त। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ दोस्तों, इक्विटी Mutual Fund में रिटर्न लॉन्ग टर्म में ही बनते हैं। पाँच साल के ऊपर का जब पीरियड चूज करोगे ना तभी आपको आपके investment अमाउंट की वैल्यू देखने को मिलेगी। यहाँ पे अब तीन साल हम investment को अपने और बढ़ा देते हैं, ठीक है। तीन साल investment को हमने किया, आठ साल में आपने यहाँ पे investment अपना किया नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़। तो केवल एट इयर्स तक आपने इंतजार किया, आपने तीन साल अपनी investment और की, तो आपके हैंड में यहाँ पे फाइनल वैल्यू जो आएगी one lakh sixty nine thousand two hundred eight rupees देखने को मिलेगी। अब आप मुझे बताओ कि आपको अपना investment कब तक करना चाहिए। आप मुझे बताओ कि आप जो एक हज़ार रुपये महीने के SIP आप कर रहे हो, आप पाँच साल किए आपको वैल्यू दिख गई सामने, आपने आठ साल की आपको वैल्यू दिख गई। अब हम यहाँ से आगे बढ़ते हैं, ठीक है। फिर आप अपनी डिसीजन खुद लेना मेरे दोस्त। जब आप आठ साल के बाद यानी दस साल के ऊपर जब आप जाते हो ना, दस साल या उसके ऊपर जाते हो, तो ये रिटर्न जो होता है ना ये थोड़ा सा बढ़ जाता है। यदि गलती से एसबीआई का स्मॉल कैप फंड ने तीस परसेंट का रिटर्न यदि दे दिया तो यहाँ पे हम उसको भी हाफ कर देते हैं, फिफ्टीन परसेंट का हम रिटर्न यहाँ पे लेकर के चलेंगे, क्योंकि दस साल के बाद Mutual Fund में आपको पंद्रह परसेंट का रिटर्न जो है ऑन एन एवरेज तो मिल ही जाता है दोस्तों। यदि आप दस साल के नीचे की बात करो तो आपको दस से बारह परसेंट का रिटर्न तो आपको इतना एक्सपेक्ट करना ही चाहिए। तो यहाँ पे अब बारह साल में क्या सिनारियो बन रही है यहाँ पे हम देखते हैं। तो यहाँ बारह साल में जो सिचुएशन बनेगी, आपका investment अमाउंट होगा one lakh forty four thousand rupees और जो फाइनल वैल्यू आपके हैंड में देखने को मिलेगी वो होगी three lakh forty seven thousand seventeen rupees. अब यहाँ पे आप देख रहे हो कि आपका जो SIP है वो आपके फेवर में वर्क कर रहा है, आपको रिटर्न यहाँ पे देखने को मिल रहा है। आपने जो गोल सेट कर रखा है आप धीरे धीरे उसके करीब आप पहुँच रहे हो। ये जो वैल्यू आपको 12 ईयर्स में दिख रही है three lakh forty seven thousand seventeen rupees, ये थर्टीन परसेंट के रेट से हमने कैलकुलेट किया हुआ है, ठीक है। लेकिन हम इसको 15 परसेंट से भी देखेंगे कि यदि एसबीआई का स्मॉल कैप फंड इस तरीके से यदि ये मैनेज होता रहा तो आने वाले समय में आपको 15 परसेंट का रिटर्न ऑन एन एवरेज देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि 15 परसेंट से यदि आपको रिटर्न यहाँ मिलता है दोस्तों, तो आपकी जो फाइनल वैल्यू हो जाएगी four lakh three thousand five hundred eighty five हो जाएगी।
तीन लाख सैंतालीस हज़ार आपको चार साल और वेट करने से मिल रहा था थर्टीन परसेंट के रेट से। वहीं पे दो परसेंट आपका और यदि बढ़ जाता है, ईश्वर करे कि आपको पंद्रह परसेंट से ज़्यादा मिले, ठीक है, तो आपकी वैल्यू कितनी तेज़ी से बदल रही है आप इसको देख सकते हैं। यदि आप 15 इयर्स तक वेट कर लेते हैं, अपनी SIP को आप कंटिन्यू चलाते जाते हैं, तो अगले तीन साल तक आपने investment को अपने कंटिन्यू रखा और आपने टोटल investment किया one lakh eighty thousand rupees और आपके हैंड में जो टोटल वैल्यू आई थर्टीन परसेंट के रेट से वो आई five lakh fifty five thousand six hundred eighty one और 15 परसेंट के रेट से यदि देखा जाए तो ये फाइनल वैल्यू आपकी six lakh seventy six thousand eight hundred sixty three में कन्वर्ट हो सकती है। अब यहाँ पे यदि 20 इयर्स की यदि हम बात करें तो 20 इयर्स में टू लाख फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का आपने investment करा, एक हज़ार रुपये महीने की SIP से आपने दो लाख चालीस हज़ार रुपये अगले बीस सालों में आपने investment किया और आप वेट किए और थर्टीन परसेंट के रेट से यदि देखें तो ये value eleven lakh forty five thousand rupees बन चुकी है। और वहीं पे फिफ्टीन परसेंट का यदि रेट ऑफ रिटर्न लेके चलें तो ये वैल्यू फिफ्टीन लाख फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास पहुंच चुकी है। तो दोस्तों ये होता है कंपाउंडिंग की पावर जो आपको SIP mutual fund में देखने को मिलती है। अब आप मुझे बताइए कि आपको SIP कितने साल तक करनी चाहिए। आप यदि 20 साल तक, कोई ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि आप एक हज़ार की SIP करेंगे, अपनी SIP को आप जैसे जैसे इनकम बढ़ेगा आप बढ़ाते जाएंगे, जिसको स्टेप अप SIP कहते हैं। और एक समय के बाद मैंने ये देखा था कि यदि आप पंद्रह हज़ार रुपये की SIP पंद्रह सालों तक पंद्रह परसेंट के रिटर्न से यदि आप ऐसे ही करते जाते हैं तो आपका एक करोड़ रुपया बन सकता है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको अपना पीरियड ज़रूर से डिसाइड करना है। दोस्तों यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात मैं बताना चाहता हूँ कि ग्रो हो चाहे आईएनडी मनी हो, यदि आप यहाँ से Mutual Fund खरीदते हैं तो वहाँ पे आपको ड्यूरेशन बिल्कुल भी नहीं पूछा जाता। आप चाहे जब तक investment करना चाहो आपके ऊपर है, आपको केवल उसमें अपना एक टाइमिंग डालना होता है। SIP करने के लिए आप ग्रो Mutual Fund के ऐप पे आते हैं और यहाँ पे आपको एक्सप्लोर पे क्लिक करना होता है और यहाँ पे आपके सामने कलेक्शन आता है। तो जैसे मैंने माना कि स्मॉल कैप में आपको investment करना है, जैसे हम यहाँ पे S B I small cap fund को चूज़ करते हैं और यहाँ पे स्टार्ट SIP का आपको ऑप्शन दिख रहा है, आपको यहाँ पे क्लिक करना होता है। तो दोस्तों यहाँ पे SIP डेट आप नीचे देख सकते हैं कि ट्वेल्थ ऑफ एवरी मंथ यहाँ पे पूछ रहा है, ठीक है। आपको सिर्फ यहाँ पे सेलेक्ट करना है कि आप SIP अपना कब यहाँ पे कटवाना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मंथली SIP का ऑप्शन मिल रहा है आपको, तो यहाँ से आपको सिर्फ और सिर्फ डेट सेलेक्ट करना है जब से अपना SIP आप कटवाना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको कोई भी ड्यूरेशन चूज़ करने के लिए नहीं बोला है कि आपको एक साल, दो साल, पाँच साल या आपको कब तक investment करना है, ऐसा कुछ यहाँ पे पूछ नहीं रहा है। और यहाँ पे हमने SBI mutual fund का ऐप ओपन किया हुआ है और यहाँ पे investment पे हम जाएंगे और यहाँ पे देखिए कि SIP का जो ड्यूरेशन है उसमें थोड़ी सी आपको चेंजेस देखने को मिलेगी। और यहाँ पे हम फंड को सेलेक्ट करेंगे तो ब्राउज बाय कैटेगरी में हम फाइव इयर्स करते हैं। लेट सपोज कि हम यहाँ पे S B I infrastructure fund को सेलेक्ट करते हैं, इन्वेस्ट नाउ पे हम क्लिक करते हैं, स्टार्ट SIP पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आपको अमाउंट इंटर करना है। लेट सपोज कि हमने वन थाउजेंड रुपीज़ इंटर कर दिया और यहाँ पे देख सकते हैं कि सेलेक्ट the SIP frequency. तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं कि मंथली SIP यहाँ पे क्लिक करेंगे और इन्वेस्ट इन दिस फंड पे ऑप्शन आ रहा है और यहाँ पे हमने अपना जो भी डेट है वो हम सेलेक्ट कर लेंगे कि किस तारीख से हम SIP अपना स्टार्ट करना चाहते हैं। सेलेक्ट करने के बाद डेट कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके सामने एक ऑर्डर का कंफर्मेशन आ चुका है। अब यहाँ पे क्या होता है, जो सबसे पहला वाला आप बॉक्स देख रहे हैं S B I infrastructure fund one thousand rupees S I P monthly, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट फ्रॉम 27 जनवरी 2024 टू 27 दिसंबर 2053, ये देखिए दो हज़ार तिरपन तक ये बाय डिफ़ॉल्ट ले चुका है। ठीक है, तो ये आपको चेंज करना है, मतलब आप यदि जानकारी नहीं रहेगी तो आप दो हज़ार तिरपन तक ये SIP अपना सेट कर देंगे और ये चलता ही रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे एडिट डिटेल पे आप जाएंगे और यहाँ पे आप क्या करेंगे, मंथली SIP आप रहने देंगे और यहाँ पे सेलेक्ट आपको करना है SIP स्टार्ट डेट कि आप कब से कब तक, यानी 2024 से आप स्टार्ट कर रहे हैं तो आप मान लीजिए पाँच साल के लिए, आठ साल के लिए, दस साल के लिए, जब तक के लिए आप यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहते हैं आपको यहाँ से ईयर सेलेक्ट कर लेना है। आप नीचे भी आ सकते हैं, जैसे मान लीजिए कि आप आठ साल के लिए कर रहे हैं तो आप 2032 यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे। ठीक है, तो अपने अनुसार यहाँ पे आप ड्यूरेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है कि दोस्तों जब आपको इमरजेंसी आ जाती है, लेट सपोज कि आपको फाइनेंशियली थोड़ी सी दिक्कत हो गई, आपको ये लगता है कि हम अगले दो महीने तक अपनी SIP नहीं चला पाएंगे, तो ऐसे केस में क्या होता है, कुछ लोग जो है अपने अकाउंट में पैसा नहीं रख पाते हैं क्योंकि उनको दिक्कत आ चुकी होती है, तो वहाँ पे उनके लिए समस्या ये हो जाती है कि उनके चार्जेस कट जाते हैं, जैसे मैंने आपको अभी बताया। तो ऐसे केस में आपको क्या करना है, आपको दो महीने के लिए अपनी SIP को रोक देनी है, पॉज कर देनी है, ठीक है, या फिर आपको इसको स्किप कर देना है। अब आप यदि ग्रो mutual फंड यूज़ करते हैं तो वहाँ पे आप किस तरीके से कर सकते हैं, तो आपको जो भी SIP अपनी एक महीना या दो महीने के लिए आपको रोकनी है, आप उस पर्टिकुलर SIP पे आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे ICICI Prudential Nifty 200 momentum fund है, तो इस पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके स्क्रीन पे आपके SIP की डिटेल्स आ जाएगी कि आपकी नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट कब है, और यहाँ पे नीचे एडिट SIP का ऑप्शन आएगा, आपको एडिट SIP पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं कि एडिट अमाउंट एंड डेट और दूसरा होता है स्किप इंस्टॉलमेंट। आपको यहाँ पे स्किप इंस्टॉलमेंट पे आपको क्लिक करना है। आपके स्क्रीन पे कुछ इस तरीके का आएगा कि कंफर्म स्किप इंस्टॉलमेंट, जो नेक्स्ट मंथ के लिए आप यहाँ पे करना चाहते हैं कि नेक्स्ट मंथ की SIP को आप स्किप करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपकी डेट आ जाएगी और देन आपको यहाँ पे कंफर्म पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे तो आपकी जो फाइनल स्क्रीन आएगी स्किप इंस्टॉलमेंट रिक्वेस्टेड, और आप अगले महीने के लिए जो अपना स्किप करना चाहते हैं SIP, आपने सक्सेसफुल इसे कर दिया है। इसके बाद जब ये सक्सेसफुली आपका हो जाएगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको एक स्क्रीन पे मैसेज आएगा कि आपका आपका जो सेकेंड इंस्टॉलमेंट है वो स्किप हो चुका है 23 अगस्त के लिए, मतलब नेक्स्ट मंथ के लिए। अब जब वो नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट आपका थर्ड वाला जो आएगा वो 60 डेज में आएगा, ठीक है। तो आप अपनी SIP को इस तरीके से स्किप कर सकते हैं। तो आप investor app SBI mutual fund का यूज़ करते हैं तो यहाँ पे यदि आपको अपनी SIP पॉज करनी है, रोकनी है अगले एक आध महीने के लिए, दो महीने के लिए, तो आप सिंपली अपने ऐप पे लॉगिन कर लेंगे और यहाँ पे आपके मेन डैशबोर्ड पे माई सिस्टमेटिक प्लान वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। आपकी जितनी भी SIP चल रही होंगी आपके सामने दिख जाएंगी। जो पहली वाली SIP है इसको आपको अगले इंस्टॉलमेंट के लिए रो-, रोकना है, ठीक है। यहाँ पे थ्री डॉट पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको पॉज SIP और कैंसिल SIP दो ऑप्शन आपको दिख रहा है। आपको कैंसिल नहीं करना, आपको पॉज SIP पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको पूछ रहा है how long do you want to pause your SIP, आप कितने समय तक के लिए अपनी SIP को आप पॉज करना चाहते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने इंस्टॉलमेंट आ जाएगा कि आप एक इंस्टॉलमेंट, दो इंस्टॉलमेंट, जैसे मान लीजिए हम दो इंस्टॉलमेंट पे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो हमारा दो इंस्टॉलमेंट ये पॉज कर देगा। इसके बाद 10 अप्रैल 2024 से फिर SIP मेरी कंटिन्यू हो जाएगी। इसके बाद आपको पॉज SIP पे क्लिक कर देना है। इससे आपको फ़ायदा यही मिलेगा कि यदि आपका वहाँ पे बैंक में पैसा नहीं भी रहता है ना, तो आपकी SIP वहाँ बाउंस नहीं होगी और आपके फालतू के चार्जेस नहीं कटेंगे। अब दोस्तों थर्ड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि यदि हमारी SIP पिछले काफ़ी सालों से परफॉर्म नहीं कर रही है तो हमें उस केस में क्या करना चाहिए। लोग अक्सर दो साल तीन साल तक Mutual Fund में इन्वेस्टेड रहते हैं, फिर उनको जब यहाँ पे रिटर्न नहीं दिखता है तो वो SIP को अपने ब्रेक कर देते हैं। मेरे दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जब भी आप इक्विटी Mutual Fund में आते हैं आपको पाँच साल के ऊपर का व्यू हमेशा लेके चलना चाहिए, क्योंकि शॉर्ट टर्म में मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल होता है, उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ये हो सकता है कि आपके Mutual Fund पोर्टफोलियो में आपको रिटर्न देखने को ना मिले, अगले चार साल पाँच साल छः साल तक का भी रिटर्न आपको देखने को ना मिले। तो इस केस में आपको दोस्तों SIP को अपने तोड़ना नहीं चाहिए। यदि आपने एक अच्छे फंड को सेलेक्ट किया हुआ है तो आपको उस फंड को वेट करना चाहिए, अपनी SIP को उसमें कंटिन्यू रखनी चाहिए। आप ये कैसे पता लगाएंगे कि हमारी जो SIP चल रही है वो अंडर परफॉर्म कर रही है? जैसे हमने मान लीजिए कि SBI small cap fund को हमने अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया हुआ है, हम इसमें SIP एक हज़ार रुपये महीने की चला रहे हैं और पाँच साल छः साल बीत चुका है, लेकिन इस Mutual Fund का जो रिटर्न है वो हमें समझ में नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे देखिए चेक करना है कि आपका ये जो SIP है जो भी चल रहा है एक्स वाई जेड वो अंडर परफॉर्म कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो आप यहाँ पे नीचे की तरफ जब आएंगे तो आपको यहाँ पे देखिए ऑप्शन मिलता है पीयर कंपैरिजन का, ठीक है। पीयर कंपैरिजन का ऑप्शन मिलता है कि स्मॉल कैप कैटेगरी में जो आपने फंड चूज करा है SBI small cap fund, उसमें उस कैटेगरी में कितने एएमसी जो है स्मॉल कैप फंड को वहाँ पे मैनेज कर रही हैं। जैसे निपोन इंडिया हो गया, बैंक ऑफ इंडिया हो गया, एस का स्मॉल कैप हो गया। तो आपको इन फंड से कंपेयर करना चाहिए कि ये जो फंड रिटर्न दे रहे हैं उस उसके मुकाबले आपका फंड कितना रिटर्न जनरेट करके दे रहा है, ठीक है। तो वहाँ पे आपको चेक करना चाहिए कि यार स्मॉल कैप कैटेगरी में पिछले पाँच सालों में हम देख रहे हैं कि सत्रह परसेंट का रिटर्न निप्पॉन इंडिया ने बना के दिया, बैंक ऑफ इंडिया ने बना के दिया, आईसीआईसीआई ने बना के दिया सत्रह से अठारह परसेंट, लेकिन मेरा फंड जो है दस परसेंट ग्यारह परसेंट पे ही चल रहा है। तो यहाँ पे ऐसे केस में हम कह सकते हैं कि आपका फंड जो है अंडर परफॉर्म कर रहा है। जो भी फंड मैनेजर आपके फंड को मैनेज कर रहा है वो सही से फंड को मैनेज नहीं कर रहा है। दूसरा तरीका है अपने Mutual Fund को चेक करने का कि वो अंडर परफॉर्म कर रहा है कि नहीं, वो होता है बेंचमार्क से कंपेरिजन। दोस्तों हर एक एक्टिवली मैनेज Mutual Fund का एक बेंचमार्क सेट होता है। जो एक्टिवली मैनेज फंड होते हैं दोस्तों उनका एक एक्सपेंस रेशियो होता है, क्योंकि उस फंड को मैनेज करने के लिए फंड मैनेजर जो है अमाउंट चार्ज करते हैं, तो उनका एक बेंचमार्क सेट होता है कि हम इस बेंचमार्क से ज़्यादा रिटर्न आपको बना के देंगे। तो यदि कोई भी Mutual Fund पिछले पाँच सालों में अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं एसबीआई का स्मॉल कैप फंड है और S and P B S E two hundred fifty small cap T R I इसका एक बेंचमार्क है। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं एसबीआई का जो स्मॉल कैप फंड है ये अपने बेंचमार्क को कंसिस्टेंटली पिछले पाँच सालों में ऊपर की तरफ बीट करके रिटर्न दे रहा है। यदि आप पिछले दस साल की यदि बात करो आप, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि अगेन एसबीआई का स्मॉल कैप फंड अपने बेंचमार्क को बीट करके कंसिस्टेंटली रिटर्न यहाँ पे देते जा रहा है, ठीक है। तो आप लॉन्ग टर्म में पाँच साल, छः साल, सात साल तक आप मान लीजिए कंटिन्यूसली आप जो है इन्वेस्टेड रहे और आपका फंड बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा है, तो ऐसे केस में आपको उस Mutual Fund के साथ क्या करना चाहिए। तो जैसे मान लीजिए कि आप sbi mutual fund में ही कोई स्कीम में आप पैसा पिछले पाँच साल छः साल से आप SIP कर रहे हैं, अब वो फंड जो है परफॉर्म अंडर परफॉर्म कर रहा है, आपने उसको देख लिया कैटेगरी वाइज और बेंचमार्क वाइज आपने चेक कर लिया, ठीक है, और आपको लगता है कि नहीं आगे अब परफॉर्म ये नहीं कर सकता है, रिटर्न उसके बहुत पुअर जा रहे हैं, तो ऐसे केस में sbi mutual fund के किसी अच्छे फंड में आप उस पैसे को स्विच कर सकते हैं। आपको स्विच करने का भी ऑप्शन दिया जाता है। दूसरा ऑप्शन ये होता है कि आप sbi mutual fund में आपको कोई भी फंड नहीं दिख रहा है वैसा, और आप जो है अपने उस पैसे को लेके जाना चाहते हैं किसी दूसरे Mutual Fund में, HDFC mutual fund में ले जाना चाहते हैं, तो आपको इस पैसे को पूरा पूरा रिडीम कर लेना है। आपको जितना भी रिटर्न मिला है आप उसको रिडीम कर लीजिए और आप HDFC mutual fund में जाने के बाद आप किसी लिक्विड फंड में अपने पैसे को डाल दीजिए और डालने के बाद वहां से आप एसटीपी लगा सकते हैं, systematic transfer plan. तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है अपने Mutual Fund को मैनेज कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि आपको SIP से रिलेटेड सारी बातें आपको क्लियर हो गई होंगी। इससे रिलेटेड और भी कोई क्वेरी से आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you so much for watching this video.